हालो गाइस वेलकम बैक टू पैसा इंवेस्टू आज हम एक्विटी डेरिवेट्टिव सेरीज का थर्ड चाप्टर स्टार्ट करने वाले हैं इंट्रोडक्शन टू फॉर्वर्ड फ्यूचर कॉंट्रक्ट पार्ट वन इसे में दो पार्ट्स में बढ़ाने वाली हूं पिक और यह एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है अगर आप इसको अच्छे तरीके से समझ लेंगे तो बहुत इसी हो जाएगा मांक्स को गेंड करने के लिए ओके सो दो पार्ट में हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर को फॉर्स पार्ट में हम क्या पढ़ने वाले हैं आईए पहले देख लेते हैं मैं आपको एक वीडियो का अब पैटन बता देती हूं हम इसको पहले हम फॉर्स पार्ट को डिस्कस कर लेते हैं जो इंट्रोड़क्शन वाला पार्ट है यह पार्ट फॉर्स में हम पढ़ेंगे क्योंकि यह थोड़ा सा बड़ा है टॉपिक अगर आपने फॉर्स पार्ट बहुत अच्छे से समझ लिया तो सेकंड पार्ट आपको समझने में बिल्कुल भी परिशानी नहीं होगी देन वीडियो का जो पैटन रहेगा तो स्टार्टिंग में मैं आपको बेसिक से स्टार्ट करूंगी देन इन बिट्विन आप दे व वीडियो हम एक वेक्रेजिक प्रिवीजन करेंगे प्लस मैं आपको यह भी पताऊंगे कि इस टॉपिक से कितने माखस के कॉश्चन आएंगे सो के लेट से स्टार्ट सबसे फुर्स्ट हम introduction से start करेंगे तो यहां पर हम forward contract पढ़ते हैं तो बेसिकली forward contract क्या अगर आपने मेरा 1डिन बेसिक आव डैरेवेटिव वाला चाप्टर अच्छे से वॉच्च किया है तो वहां पर भी मैंने इसको define किया था फृट मैं Incre perfection कर देती हूं फॉर्वर्ड क्या है एक derivative है चिक है और फॉर्वर्ड कॉंट्रेक्ट किन के बीच होता है दो पार्टीस के बीच होता है चिक है और ये जो दोनों पार्टीस है या अपस में एक agreement बनाती है अब ये agreement किस लीगल होता है और सम्टाइम्स ये ओन कॉल हो सकता है और मेबी जिस्ट बातों में हो सकता है ओके सो यहां पर कोई ऐसा नहीं है कि ये contract always legal ही रहेगा ये दोनों पार्टीस आपस में decide कर लेंगी और contract यहां पर built हो जाएगा अब ये दोनों जो पार्टीस होती है तो एक पार्टी होती है आपकी buyer and second party होती है आपकी seller और ये दोनों पार्टी ही आपस में एक दुसरे के लिए as a counterparty behave करती है अब counterparty कौन होती है तो counterparty financial market में हम उन्हें बोलते हैं जो कि terms and condition जितनी भी है वो as it is fulfill की जाए इसकी इसका ध्यान रखती है कहीं पर कोई भी fraud ना हो इसका ध्यान रखती है बट in case of forward contract जो दो जो दो parties हैं एक buyer एक seller party है तो वो दोनों एक दुसरे के लिए counterparty होती है हम और इसकी एक जो क्या बलना चाहिए technical definition है वो देख लेते हैं because sometimes direct question आ जाता है कि forward contract what is forward contract और आपके पास चार option रहेंगे या फिर आपको यह question आ जाएगा just like an agreement met directly between two parties to buy or sell an asset on the specific date in the future at the terms decided today तो यहां पर आपको फिर four option रहेंगे उसमें से एक right answer आपको forward contract रहेगा अब इस definition के according आपको क्या समझ में आया कि कोई दो parties आपस में agreement कर लेती हैं आज की date में और उनका जो transition होने वाला रहता है वो future date में होने वाला रहता है जैसे for example हम यहां पर एक example लेते हैं ओके so example हम यह लेते हैं कि कोई Mr. A है ओके और एक Mr. B है अब Mr. A buyer है इनको rice purchase करना है Mr. B seller है और इनको rice जो है वो sell करना है ठीक है Mr. B से rice buy करेंगे कब next month में अब क्या होता है कि next month जो rice का जो price रहता है वो 20 rupees से increase हो जाता है तो यहां पर अब already जब contract बन गया था है ना आज की date में already contract बन गया था तो Mr. B को जो 120 rupees मिल रहे थे next month में पर kg के वो उनको 100 rupees में sell करने पड़े किसको Mr. A को अब यहां पर क्या हुआ Mr. A का 20 rupees का profit हो गया मतलब जो उनको next month 120 rupees में राइस मिलने वाले थे वो उन्होंने पहले contract सेट कर लिया तो उनको 20 rupees कम में मिल गया 100 rupees में मिल गया अब इसका next case भी देख लेतें for suppose अगर next month rice का जो price है वो 20 rupees से डाउन गिर जाता है तो यहां पर क्या होगा जब already 100 rupees पे contract बन चुका था दोनों के बीच में तो Mr. A को 100 rupees में ही purchase करने पड़े और उनको 20 rupees का यहां पर loss हो गया क्योंकि उन्होंने 100 rupees पे decide करा था बट अभी जो price है वो 80 rupees पर kg का है तो Mr. A को loss हो गया यहां पर फाइदा किसको हुआ Mr. B को 20 rupees का profit हो गया क्योंकि उन्होंने क्या decide किया था 100 rupees पे sell करने के लिए किया था बट उनको market rate में वो 80 rupees में ही मिल रहा है तो forward contract एक पार्टी के लिए beneficial होता है और दूसरी पार्टी के लिए loss के लिए होता है बट sometimes अगर आप prediction दोनों पार्टी में से किसी भी एक पार्टी का correct है तो उसको फाइदा हो जाता है तो आपको यह clear हुआ कि forward contract क्या होता है दो पार्टी के बीच में setup होता है दोनों पार्टी एक दूसरे के लिए counter party की तरह behave करती है मतलब जो terms and condition है उनको fulfill करना जो है उसकी जिम्मेदारी स्रिफ buyer और seller की ही होती है if in case कोई भी contract अगर आज की date में बनाया जा रहा है तो उसको आपको जिस भी date तक के लिए आपने उस contract को बनाया है उस date को आपको fulfill करना ही पड़ता है whether you are in loss or in profit और दोनों में से किसी एक party को profit होगा और किसी एक party को नुकसान होगा हर एक case में okay so this is forward contract और यह mainly commodity foreign exchange equity interest rate market इनमें use होता है जैसे rice का जो हमने example लिया था तो वो commodity का था अगर मैं किसी share का example लेती तो वो equity का होता okay then next is essential features क्या है essential features forward contract के यह है आप चाहें तो इसको note कर लीजे sometimes यह भी direct question आ जाता है कि जो forward contract होता है वो bilateral contract होता है okay bilateral का मतलब क्या क्योंकि यह दो parties के बीच में बनता है है न और दोनों ही party एक दूसरे के लिए as a counterparty behavior करती है तो because जो counterparties है वो दो counterparties है इसलिए इसके लिए bilateral word use किया गया है तो यह आप कहीं पर note कर लीजे यह direct question आता है कि forward contract is also known as और आपको एक answer रहेगा bilateral contract और two false में भी आ सकता है कि forward contract is also known as bilateral contract तो वहाँ पर true या false लिखना है चीक है और और then all terms of the contract like price quantity quality underline delivery terms like place settlement procedure etc are fixed on the date of entering into the contract मतलब जिस दिन भी contract बनेगा जिस दिन भी आप contract को sign करेंगे तो उसी दिन आपको यह सारी terms जो है आपको decide कर लेनी होगी कोई भी particular जो भी आप equity या फिर commodity या फिर interest जो जिस पे भी आप contract set up कर रहे हैं तो उसका price उसकी quality plus आप delivery किस date को देने वाले हैं किस जगह पे देने वाले हैं तो यह जो सारी procedures हैं वह आपको जिस दिन आप contract set up करते हैं उसी दिन आपको बनानी होगी then second जो forward contract है वो bilateral over the counter भी बोला जाता है और यहां पर word क्यों use किया ओवर दो कांट्रेक्ट इसलिए word use किया क्योंकि जो भी होता है वह आज की date में today ठीक है आज की date में वह हम contract set up करते हैं buyer seller के साथ करता है seller buyer के साथ करता है तो इसलिए over the counter मतलब एक table पे बैठके और आपस में दोनों उन्होंने एक contract set कर लिए तो इसलिए over the counter बोला जाता है और bilateral का meaning मैंने आपको बताया तो यह भी आप note करके रखिए कि forward are bilateral over the counter OTC में भी sometimes आपको पूरा full form लिखा हुआ आएगा over the counter में भी आपको OTC लिखा हुआएगा और में भी आपसे full form पूछ सकते हैं कि OTC का full form क्या है और one चार option में से एक option correct रहेगा जो रहेगा over the counter वहां पर बहुत सारे combinations होते हैं जो similar होते हैं like over the counter out the counter तो आपको वह over the counter यहां पर दिहान रखना पड़ेगा तो यह दो important चीज है इस topic से कि forward contract bilateral contract होते हैं second thing कि जो भी quality quantity price delivery date यह सब आपको contract जी दिन setup होता है उसी same date पर आपको define करनी होगी then forward जो है वो bilateral over the counter होते हैं क्योंकि नहीं बताया same date में हो जाता है और plus जो दो parties रहती हैं वो दोनों ही एक दुसरे के लिए as a counterparty behave करती है ओके then next topic जो है वो हमारा limitations है कि forward contract में ऐसी क्या limitations रही जिससे की future contract को launch किया गया तो यहाँ पर दो limitations है एक liquidity और एक counterparty अब liquidity risk क्या होती है इसको आप ध्यान से समझना विकोज इस पर भी question आता है liquidity risk का मतलब क्या होता है liquidity का liquidity मतलब आप क्या समझ सकते हैं अगर हम finance के word में बोलें finance की term में बोलें तो liquidity का मतलब होता है volumes छीक है volumes मतलब क्या number of buyer and seller छीक है तो वह liquidity decide कर अगर ज्यादा maximum buyer seller आ रहे हैं तो high liquidity है ठीक है तो liquidity risk कैसे generate होती थी forward contract में because यहां पर जरूरी नहीं है कि आपने जो आप जो contract बनाना चाह रहे हैं और जिस जो risk है तो यह liquidity risk कहलाती है for suppose आपने एक contract आपने पहले बनाया था है ना one month आपने before a contract set किया था ठीक है आपने 100 rupees में यहां पर कोई share purchase कर लिया ठीक है और अब आपको ऐसा लगा आपने one month पहले वह 100 rupees में वह share इसलिए खरीदा था क्योंकि आपको ऐसा लग रहा था कि next month तक जो है इसका price around 150 तक मुझे मिल जाएगा ठीक है तो मैं 150 पर इसको sell कर दूँगा अब आपको यहां पर as a seller एक contract बनाना है ठीक है उसके लिए आपको buyer चाहिए है ना buyer को आपको क्या बोलना है कि मुझे 150 rupees पर यह में जो securities मेरे पास है यह sell करना चाहता हूं बट यहां पर कोई भी आपने बहुत सारे लोगों से पूछा पर कोई भी यहां पर 150 rupees पर उस securities को खरीदने के लिए तयान नहीं यहां पर आपने rate और कम कर दिया 120 rupees का कर दिया फिर भी आपको कोई buyer नहीं मिल रहा है यहां पर और आपने rate कम कर दिया कि ठीक है भी मेरा जिस cost से मैंने खरीदा था उसी cost से मैं बेश देता हूं तो भी आपको यहां पर कोई buyer मिल नहीं रहा है तो यह जो problem create होती है इसको liquidity risk बोला जाता है ओके डैन नेक्स्ट हमारा counterparty risk counterparty का मीनिंग आप मैंने आपको बताया था कि वह प्यक्ति या वह institute या वह entity जो कि जो भी risk है related to buying और selling in the forward contract वह उसका ध्यान रखती है कि जित्ती भी terms and conditions जो at the time of contract formation दी गई थी contract में तो वह सब कुछ fulfill हो रही है या नहीं हो रही है ठीक है तो counterparty risk कैसे आती है जैसे कि मैंने आपको एक example दिया था कि मिस्टर एक है ना यह buyer है ओके और मिस्टर बी जो है वो seller थे sorry यहां पर मैंने यह लिखते है मिस्टर बी जो थे वो seller थे है ना इन लोगोंने decide किया था 100 रूपी पर kg का price rice का correct है और next month यह contract जो था वो close होने वाला था है ना अब जो rice का price next month कितना हो गया 120 रूपीज का हो गया है ना तो यहां पर हो सकता है कि जो Mr. B है वो contract को fulfill ना करें contract को fulfill ना करें because यहां पर क्या है कोई भी अधर कोई लीगल counterparty नहीं है है ना यहां पर A जो है वो B के लिए as a counterparty behave कर रहे और B जो है वो A के लिए counterparty behave कर रहे तो इसलिए यहां पर यह फुल्फिल करने के लिए इसको इसकी limitations को height करने के लिए future contract को market में लाया गया ओके अब हम स्टार्ट करेंगे main topic हमारा future contract ठीके तो future contract क्या होता है future contract हमने last first chapter में भी बढ़ा था पर मैं एक और बार आपको revise कर देती हूं future contract is an agreement made through an organized exchange made through an organized exchange to buy or sell a fixed amount of commodity or financial asset ठीके fixed amount of commodity or financial asset on the future date at the agreed price ठीके मैं आपको इसका meaning समझाती हूं okay for suppose आपको contract समझ में आगया कि agreement set हो गया buyer seller में कि एक मंद के बाद में या दो मंद के बाद में हम इस price पे settlement कर लेंगे but future contract में क्या होता है forward contract में क्या था कि जो दो पार्टी होती है है न बायर और seller तो यही दोनों एक दूसरे के लिए as a counterparty behave करती है right but in future जो counterparty है जो रिस्क और fraud and को होने से रोपती है तो वो counterparty कोन होता है कोई organized exchange होता है मतलब आप किसी exchange के तुरू buying या selling करने वाले अब हमारे इंडिया में दो exchange है एक NAC exchange है एक BAC exchange है national stock exchange और Bombay stock exchange तो हम जो भी future में trade करते हैं वो इन दोनों exchange के तुरू करते हैं और अगर commodity में trade करना है तो उसके लिए mcx है तो यह वाला जो है यह commodity का है ठीक है बट यह जो दोनों है अगर आपको securities में trade करना है मतलब आपको stocks में trade करना है या फिर आपको bonds में trade करना है या फिर आपको interest rate derivatives में trade करना है या फिर आपको currency में trade करना है तो उसके लिए आपको NAC BAC के तुरू ही करना पड़ेगा ओके डन नेक्स्ट तिंग इस खी यह कॉंट्रेक्ट क्या होता है और यह कैश मार्केट से क्यों अलग है अगर हमको सिकुरिटीज ही परचेस करनी है तो हम कैश मार्केट में भी तो परचेस कर सकते हैं इसमे फ्य।्यूचर कौंट्रैक्ट बनाने कि क्या ज़र्शण रहते है तो एक छोटा सा डिफ्रेंस है अच्छरों फ्यूचर कॉंट्रैक्ट कोमार्केट्हिंए बाईग और सेलिंग करने के लिए लाउजच नहीं किया गया इविन डेरिवेटिवस को भी आइंग या सेलिंग लॉंच करने के लिए नहीं किया गया जो रिस्क जो वालेटिलिटी के कारण जो रिस्क जनरेट हो रही थी मतलब जो मुमेंट हो रहा है सिकरिटीज का अप एन डाउन उसके कारण जो रिस्क जनरेट हो रही थी तो उसको मिनिमाइस करने के लिए डेरिवेटिव को लॉंच क कि आज अगर हमको लग रहा है कि नेक्स्ट मन्थ तक जो है पर्टिकुलर स्टॉक डाउन साइड आ जाएगा तो हम आज की डेट में उसको सेल कर देते हैं नेक्स्ट मन्थ में हम उसको फिर से रिटन बाई कर लेंगे तो इसलिए डेरिवेटिवस को यहाँ पर लॉंच किया गया अभी फ्यूचर कॉंट्रेक्ट क्या होता है फ्यूचर कॉंट्रेक्ट future contract में भी दो parties के बीच में ही बनता है चीक है एक buyer होता है एक seller होता है चीक है बट यहाँ पे buyer seller को नहीं डूनता नहीं seller buyer को डूनता है यहाँ पे आपको एक platform provide किया जाता है आपको एक platform provide किया जाता है जो कि आपको exchange provide करता है और exchange के थुरू आप buying या selling करते है अब इस buying और selling का मतलब क्या होता है है ना जैसे कि आज cash में मतलब जो stock है उसका price चल रहा है थोड़ा सा मैं easy number लेती हूँ 100 rupees ठीक है और आपको future में लगता है कि at the end of the month ये जो है ये 100 rupees का जो price है ये 150 के levels पे आ जाएगा और आप ये share बेशना नहीं चाहते है क्योंकि इसमें risk भी है कि अगर फॉर्स बस 150 मतलब ये अगर 150 के वे उपर निकल गया तो उस case में क्या होगा तो यहाँ पे आप क्या करते हो ये जो moment आ रहा है short term के लिए आप उसको future में उसका benefit उठाना चाहते हो तो आप future में क्या agreement करते हो कि at the end of the month में 150 rupees पे ये share को जो है बेश दूँगा तो अभी आपको क्या करना पड़ेगा at present price पे 100 rupees पे आपको buy करना पड़ेगा कहां पर future में क्योंकि future का price जो रहता है वो underlying से ही derived होता है तो अभी दोनों का future और cash का जो price चल रहा होगा वो although similar ही चल रहा होगा तो आप क्या करते हो future में 100 rupees पे अभी buy कर लेते हो and at the time of expiry और at the time of exercise मतलब जब भी आपका contract खतम होने वाला है wages rate के दिन उस दिन आप क्या करोगे आपको 150 का price expected है तो आप उस दिन इसको sell करने के लिए try करोगे चीक है तो ये future contract होता है इसके लिए आपको कोई buyer seller डूनने की ज़रूरत नहीं पड़ती exchange पे listed होती है scripts futures में तो उन scripts पे आप trading कर सकते हो आपको जो future का price है वो कहां से define होता है underlying से मतलब जो cash में जो securities का price चल रहा है stock का price चल रहा है तो उससे उसका price define होता है I hope कि आपको ये understand हुआ होगा then features of future इसके features क्या है जो contract बनता है two parties के बीच में वो exchange के through बनता है ठीक है तो यहां पे ये चीज़ नहीं होती जैसे हमने forward में देखा तक कि Mr. B जो थे वो मुकर गए थे अपना 100 रुपी पे rise बेशने के लिए क्योंको 120 का price मिल रहा था बट यहां पे आप ऐसा नहीं कर सकते हैं यहां पे mediator exchange है अगर आपने 120 रुपीज से sell किया sell करने के लिए आपने bit रखा है तो आपको 120 पे ही sell करना पड़ेगा चाहे market में price 150 रुपीज का ही क्यों ना मिले तो यहां पे जो counterparty risk है वो क्या हो जाती है खतम हो जाती है centralized trading platform that is exchange मतलब सभी लोगों के लिए एक ही platform रहेगा all over India में आप एक ही platform के थ्रू जो है trade कर सकते हैं तो liquidity risk भी जो है यहां पे कम हो जाती है मतलब अगर एक ही platform है तो जितने भी लोग हैं वो एक ही जगा पे आएंगे आपको buyer और seller डूनने के लिए कहीं और नहीं जाना पड़ेगा ऐसा नहीं होगा कि महाराष्ट्रा से एंपी में वेक्ति buyer seller डूनने जा रहा है नहीं एक ही platform है तो महाराष्ट्रा MP गुजरात दिल्ली हर जगे का वेक्ति एक की platform पे अपना product जो है या अपना securities जो है वो बेशने के लिए खरीदने के लिए आएगा तो liquidity problem कम हो जाएगी ठीक है जो price discovery हो रहती है वो free interaction और buyer seller रहती है मतलब जो भी buyer और seller के बीच में जो price decide हो रहा है वो interaction free है मतलब आपको buyer से मिलने की जरूरत नहीं है ना buyer को seller से मिलने की जरूरत है फिर जो margin रहता है margin amount वो payable रहता है by both the parties अब ये margin क्या होता है यह मैं आपको जब हम future terminologies पढ़ेंगे तो उस time पे मैं आपको इसको discuss करूंगी बट exchange क्या करता है दोनों ही parties से कुछ token money लेता है जिससे कि दोनों parties अपना जो भी उन्होंने agreement किया है मतलब जो contract जिस contract में उन्होंने buying और selling की है तो उससे मुक्रे नहीं उनको वो settlement करना ही पड़ेगा तो इसलिए वो एक security money लेता है margin amount ठीक है then quality decided today मतलब कि जो भी quality product की जो quality रहेगी यह like number of quantity आपको कित्ती provide करनी है या फिर अगर आप commodity पर कर रहे हैं तो आपको कितना amount का provide करना है तो वो सब उसी दिन इस्टेंडराइज रहती है इस्टेंडराइज का meaning यह रहता है कि exchange ही decide करता है for example अगर मैं gold की बात करूं चीक है तो gold का जो lot size है वो hundred का है और sorry train gram का है है ना मतलब minimum आपको 10 gram purchase करना ही पड़ेगा मीनी का और अगर आप mega खरीदते हैं तो यहां पर आपको one kg gold खरीदना ही पड़ेगा तो यह जो होता है यह already decided रहता है मुझे यह commodity का इतना नहीं है lot size का पर हाँ फिर भी इतना ही कि like exchange decide करता है कि कितना quantity में आपको खरीदना है for suppose अगर मैं equity की बात करूं तो जैसे nifty है तो nifty index जो है उसका 75 का lot size है ओके अगर मैं reliance industry के share की बात करूं तो reliance industry का जो future का lot size है वो 505 का है मतलब आपको minimum इतने quantity buying और selling करनी ही पड़ेगी है ना इसलिए यहाँ पर standardized word use कि already decided होती है और सबके लिए same होती है सबके लिए अलग-अलग नहीं होती ठीक है तो quality और quantity दोनों standardized होती है आपको जो एक्सचेंज ने decide करा है तो उसी quantity और quality के according आपको buying या selling करनी पड़ेगी हर contract में ठीक है then next next हम पड़ेंगे future termologist यह important है यह आप हर एक समझ के लिजे अच्छे से because अगर यह आप अच्छे से समझ लेंगे तो आपको easy होगा बहुत सारी चीजे समझने के लिए मैं एक एक करके आपको समझाती हूं first लेते हैं हम spot price ठीक है so spot price का मतलब क्या होता है हमने बार बार हम अंडरलाइंग वर्ड यूज कर रहे है राइट और यह अंडरलाइंग क्या होती है जो हम shares purchase करते हैं है ना उसी उनी shares को हम underline भी use करते है in case of future अगर यह जो share है यह equity market में भी listed है है ना और यह future में भी listed है चीक है तो यह जो equity है particular share की for example example ले लेती हूं में SBI का चीक है तो जो state bank of India है उसकी equity भी है और वो future में भी डिस्टेड है तो यह जो SBI है इसका जो equity में price चल रहा होगा इसको हम spot price बोलेंगे ठीक है और यह ही पर यह second term भी समझ लीजिए आप और जो future में price चल रहा होगा तो यह तो clear है कि उसको हम future price बोलेंगे ठीक है sometimes इसको कहीं कहीं पर आपको कोशन जो आएंगे तो spot price की जगा underline price भी यहां पर में भी वो बोल सकते हैं इसको confuse करने के लिए बट underline price और spot price meaning similarity है ठीक है जो equity में जो share का price चल रहा होगा उसको spot price या underline price बोलेंगे और future में जो भी securities का price चल रहा होगा उसको future price बोलेंगे ओके देन next term आती है contract cycle तो contract cycle अच्छे से समझेगा आप अभी अगर मैं exchange की बात करूं क्योंकि हम future की बात कर रहे हैं तो इसलिए मैं NAC exchange की बात करती हूं विकास रिफ NAC exchange पर ही future trading होती है ओके सो BSC पर भी होती है पर BSC ने अभी I think platform प्रोवाइड नहीं कर रहा है तो maximum जो trading होती है future में वो NAC exchange पर ही होती है तो हम contract cycle की बात करते हैं contract cycle क्या होता है आप बार-बार मेरे नमूंसे सुन रहे हैं कि contract की expiry होती है मतलब कोई एक date होती है जिस दिन वो contract expire कर जाता है है ना खतम हो जाता है वो contract ओके सो जो exchange traded futures होते हैं उनकी जो contract cycle होती है वो one month की contract cycle होती है चीके और three months contract open रहते हैं three months के contract open रहते हैं हर एक contract की one month की cycle रहते है और थी months के contract open रहते है अब यह three months के contract open कैसे रहेंगे जैसे अभ Richmond contract open है Out有ust के बाद में September contract और October contract यह तीन contract open है ठीक है जैसी August contract खतम हो जाएगा तो यहां से September contract October contract और November contract नियो स्टार्ट हो जाएगा जिस दिन भी September contract खतम हो गया उस दिन October contract November contract and same day जिस दिन September contract खतम हुआ है उसके next day यहां पर December contract active हो जाएगा ओके एन जिस दिन October contract finish होगा तो उसके next day यहां पर January contract open हो जाएगा तो इस तरीके से यह cycle चलती रहती है वन टाइम में 3 contract open रहते हैं आप तीनों contract में से किसी में भी trade कर सकते हैं आप August month चल रहा है आप September में भी trade कर सकते हैं आप October में भी कर सकते हैं अगर September contract चल रहा है current तो आप October November में trade कर सकते हैं तो 3 months जो है 3 months के contract open रहते हैं ओके देन नेक्स्ट है हमारा मैं यहां पर यह 3 months रहने देती हूं है है ना ओके तो अब नेक्स्ट है हमारा topic expiration day expiration day का मतलब क्या जिस दिन contract खतम होने वाला है बंद होने वाला है उस दिन contract की date complete हो जाएगी है ना last day of contract भी बोल सकते हो आप इसको last day of contract में लब उस दिन आपको finally अगर आपने buy किया हुआ है तो आपको आपका contract sell कर देना होगा यह sell कर रखा है तो आपको contract को फिर से buy करना पड़ेगा तो यह होता है last day of the contract 3 months के लिए open रहता है तो यह last day of the contract कब होता है जो भी last Thursday रहेगा ठीक है यह question आता है last Thursday जो रहेगा month का तो उस दिन contract आपका expire होगा आप चाहें तो calendar चेक कीजिए अभी जो August month की expiry आईगी August 2020 की वो 27th August को expiry है ठीक है मतलब August contract जो है 2020 का वो 27th आज 7th of August थे तो 27th August 2020 को contract जो है वो खतम हो जाएगा तो जितने भी future buyers हैं है ना जिन्होंने future August contract में बाई किया हुआ था है ना तो उनको expiry के दिन या expiry से पहले कभी भी अपने contract को sell करना पड़ेगा ठीक है on or before expiry के दिन या expiry से पहले कभी भी उनको यह अपना future contract sell करना पड़ेगा either he or she is in loss or in profit वो चाहे profit में रहें चाहे loss में रहें उनको वो sell करना पड़ेगा अब for suppose August contract चल रहा है अभी और last Thursday को expiry है पर person ने September contract में purchase किया हुआ है तो उस case में क्या होगा उसको August की last Thursday को नहीं sell करना है उसको September के last Thursday को sell करना है तो जिस भी contract में आपने position बनाई है उसके last Thursday को आपको उस contract को finally buy किया है तो sell कर देना पड़ेगा और sell किया है तो buy करना ही पड़ेगा देन नेक्स्ट आता है tick size tick size क्या होता है जो buyer और seller बिट्स रहती है for suppose SBI है ठीक है तो 190 पे buyer है और 190.05 पे seller है यहां पर हम 189.95 ले लेते हैं 189.90 ले ले लेते हैं और यहां पर 190.10 ले लेते हैं 190.15 ले लेते हैं ओके सो यह tick size क्या होता है जैसे buyer और seller जो बिट्स आपको दिख रही है कि कोई buyer है वह 100 quantity 190 पे लेना चाहता है कोई buyer है जो 100 quantity 189.95 पे लेना चाहता है और कोई seller है जो 190.05 पे लेना चाहता है sell करना चाहता है कोई और है other seller जो 190.10 पे करना चाहता है और कोई और other है जो 190.15 पे sell करना चाहता है तो यहां पर अगर आपने notice किया हो तो हर एक bit के बीच में जो difference है जो point difference है वो point zero five का difference आपको दिख रहा है दिख रहा है तो यह जो point zero five का आपको difference दिख रहा है इसी को tick size बोलते हैं क्योंकि क्या होगा अगर कोई भी bit यहां पर होती है तो जो share का price fluctuate होगा SBI का जो price fluctuate होगा for suppose अभी 190 पे order हुआ है तो 190 फिर next second में अगर 190.05 पे order हुआ है तो 190.05 यहां पर 190 point 10 ऐसा यह जो tick size है यह 55 पैसे इसे अप यह down होता है पांच ना तो पांच पैसा कम पांच पैसे कम से नहीं होता ठीक है या तो फिर multiple of 5 पैसे में होता है जैसे 190 पे हो गया फिर हो सकता है कि यह gap में tick हो 190.10 है न तो यह जो है इसको tick size बोलते है ठीक है तो जो भी मतलब आपको जो share का जो movement देख रहा है वो कितने points से fluctuate हो रहा है उसी को tick size बोलते हैं तो normally exchange पे 5 पैसे का tick size रहता है तो इस पे भी आपको question आ सकता है आप note करके रखे कि tick size जो रहता है वो mainly 5 पैसे का रहता है 0.5 का रहता है ओक्यों करके रहता है झाल कर रहता है सकता है वो पैसे देखे का зай साट कर्णा कर वो पैसे का रहता है खो मैं गल पेम जो मैं जो आए जो जो खो रहता है क्वाइब। ओके सो इसी से मिलता जूलता है एक और चोटा सा टॉपिक है वो भी अगर आप यहां पर समझ लेंगे तो अच्छा होगा क्योंकि उस पर कोशन आता है बिड और आस्क है ना तो जो आस्क प्राइस होती है बायर करने के लिए ठीक है और जो बीड प्राइस रहती है तो बीड प्राइस पाइस पर सेलर्स रहते हैं 105 अहन्रेड एन सब्सक्राइब यहां पर मैंने मिस्टेक कर दिया यह नीचे जाएगा 99.95 99.90 लोवर रेंच पर रहेगा और यहां पर यहां पर रेंच पर आएगा 100.15 ठीक है तो यह जो आस्क प्रैस तो यह यहां पर बायर्स है जो बाय करना चाहते हैं सिकृरिटेस तो यहां पर रहता है उसके क्या टैंडेंसी रहती है कि उसको हाई प्राइस पर सेल करना है विकास तभी वो लोग profit में आएंगे न तो यहां पर bid और ask का अगर आपसे कोई पुष्टा है तो यह जो bid रहती है यह seller bids रहती है और जो ask रहती है वो buy bids रहती है ठीक है बट अगर हम ask price की बात करें तो यह क्या होती है best seller price चीक है यहां पर confusion create होता है कि मैंने तो buy बोला था तो फिर sell क्यों मैं ऐसा बोल रही हूं best seller price क्योंकि अगर seller को directly market rate से sell करना है तो उसको इस price पर sell करना पड़ेगा तो इसलिए इसको best seller price बोला जाता है और जो यह वाला price है इसको best buyer price बोला जाता है मतलब कि अगर buyer को market rate से buy करना है तो उसको इस price पर buy करना पड़ेगा ओके तो आपको कहीं पर भी question आता है कि ask price that means best seller price और bid price मतलब best buyer price मुझे ज़्यान आया because मैंने जब exam दी थी तो यह question आया था ask and bid and I was confused की ask buyers के लिए होता है और bid seller के लिए होता है तो I'll take the best buying price but it's wrong वो best seller price था so आप त्यान रखिएगा bid and ask okay then next जो है हमारा वो है contract size okay so contract size और contract value इसको एक और word बोला जाता है lot size ठीक है lot size क्या होता है कि जो exchange है तो जब भी future contract form होता है future contract जो form होता है तो exchange पहले से ही यहां पर predefined कर देता है क्या predefined कर देता है quantity quantity को predefined कर देता है क्या आपको minimum इतना quantity तो purchase करने ही पड़ेगा for example reliance industry है है नो तो यहां पर exchange ने इसकी quantity predefined कर रखी है यह reliance का lot size है मतलब अगर किसी वेक्ति को minimum quantity purchase करनी है तो उसको 505 quantity purchase करनी ही पड़ेगी और अगर वह 505 quantity से ज्यादा purchase करना पचाता है तो उसको multiple of 505 पर purchase करना पड़ेगा मतलब एक lot अगर उसने purchase किया तो उसको 505 मिलेगी quantity ठीक है अगर वह 505 से ज्यादा quantity purchase करना चाता है तो ऐसा नहीं होगा कि वह 510 quantity purchase कर ले नहीं उसको 505 into 2 इस तरीके से purchase करना पड़ेगा अगर उसको और ज्यादा quantity purchase करनी है तो 505 into 3 तो इस तरीके से 1 lot, 2 lot, 3 lot, 10 lot वो कितने भी lot purchase कर सकता है बट उसको multiple of 505 का ही purchase करना पड़ेगा तो इसको बोलते हैं हम contract size या फिर contract value या फिर lot size भी word use करते हैं चीक है then next है हमारा basis तो basis क्या होता है basis है basis जो है वो spot price spot price मैंने आपको समझाया था the top one minus future price चीक है जो underline है चीक है underline है underline की जो price रहेगी वो minus future price suppose SBI का जब contract start हुआ तो जो equity का जो price चल रहा था वो 190 रूपिज चल रहा था और जो future का जो price चल रहा था वो 191 चल रहा था तो इससे हम क्या लगा सकते हैं कि लाइक यहां पर बाइंग है मतलब कि लोगों को लग रहा है कि यह continue जो rate है इसका बढ़ेगा तो इसलिए जो difference है यह plus में दिख रहा है तो यहां पर जब हम spot price minus future price करेंगे तो basis minus में रहेगा मतलब यह जो difference है अगर future price equity price से ज़्यादा रहेगा तो minus difference आएगा अगर future price equity price से कम रहेगा तो plus का difference आएगा for suppose 190 इसका चल रहा है और यह 189 चल रहा है तो यहां पर जो difference आएगा यह plus का difference आएगा spot price minus future price और यहां पर minus का difference आएगा minus one का 190 minus 191 तो इसी को basis बोलते है और यह जो basis रहता है यह expiry वाले दिन जिस दिन भी contract के expiry रहती है उस दिन यह zero हो जाता है zero क्यों हो जाता है क्योंकि जो settlement होता है future contract का जो settlement होगा future contract का वो future और spot price को same कर देगा मतलब settlement जो होता है वो spot पे जो price चल रहा होगा उसी price पे settlement करना पड़ता है आपको तो इस रहता है में इस रहता है में यह question आता है कि जो basis रहता है वो expiry वाले दिन क्या हो जाता है तो your answer is zero और true false में आ सकता है यहां पर कि basis is zero on expiry true और false तो यह आप धियान रखना कि basis spot price minus future price आप चाहो तो note करके रख लो और expiry वाले दिन यह zero हो जाता है वाई पिकर जो settlement होता है वो spot price पे होता है और future price पे नहीं होता है मतलब future का जो price है वो automatic spot के equivalent हो जाता है then margin account margin account क्या होता है जो broker के पास हम trading account open करते है ठीक है तो इसमें हमको कुछ amount invest करना मलब कुछ amount हमको इसमें save करना पड़ता है है न for trading purpose तो इसको margin account बोलते हैं या trading account भी बोलते हैं और second यहां से यह second जो है initial margin चीक है तो initial margin का meaning क्या होता है इस पे भी एक question आता ही आता है initial margin का मतलब क्या होता है अगर आपको future contract को build करना है यह token money आपको exchange को देना पड़ेगा और यह कितना होता है पहले यह 10% था बट अब सेवी ने 1st August 2020 से कुछ rules में changes लाया है जो कि I think future में 1st December 2020 से applicable होंगे December 2020 से applicable होंगे उन्होंने क्या बोलाए कि अब जो रहेगा अब volatility के according margin cut होगा मतलब जितना ज्यादा stock volatile होगा जितना ज्यादा उपनीचे की तरफ move करेगा उतना ज्यादा आपको margin pay करना परता है and this margin varies to 20% to 50% कहीं पे भी vary कर सकती और maybe more than 50% उन्होंने यहाँ पे दोनों दिये है ठीक है तो अब पहले अभी तक तो 10% ज्याद़ ज्याद़ 20% 30% it's also vary from 10 to 30 वो volatility पे डिपेंड था अब अब उन्होंने completely इसको वार प्लस ई-ई-ल-म अब आपके लिए homework है कि ELM क्या होता है ऐसा नहीं है कि मुझे नहीं पता है बट चलिए आप कहां homework करेंगे extreme loss margin बोला जाता है इसे ठीक है तो अब आपको पहले स्रिफ वार मार्जिन हां 99% वार मार्जिन पर ही डिपेंड था बट अब आपको एक्स्ट्रिम लॉस मार्जिन लब आपको maximum उस दे दिन में कितना लॉस हो सकता है वो प्लस वार वैल्यू एट रिस्क यह दोनों margin आपको प्रोवाइट करनी पड़ेगी किसे एक्स्ट्रेंज को ठीक है एक्स्ट्रेंज को आपको प्रोवाइट margin का meaning क्या होता है ओके देन थर्ड है हमारा मार्क टू मार्केट मार्क टू मार्केट को M2M भी बोला जाता है तो आपको मेभी कोशन में कहीं पर तो फूल लिखा हुआ आएगा मार्क टू मार्केट और कहीं पर आएगा M2M चीक है तो हम इसको दोनों ही उससे सीखते हैं कि यह क्या होता है मार्क टू मार्केट कि अगे तो आपको M2M भी बोला जाता है यह कहीं कहीं पर यह मार्क टू मार्केट तो कोशन में आपको तीनों तरीके से कैसे भी पूछा जा सकते तो मार्क टू मार्केट का मतलब क्या होता है जिसे आपने फ्यूचर खरीदा है कोई भी ABC लिमिटेट का ठीक है और यह फ्यूचर आपने 100 रुपीज में बाई किया है ठीक है आपने यह 1 अगॉस्ट 2020 को बाई किया है ठीक है अब यह जो जब 915 पे मार्केट ओपन हुआ तब इसका 100 रुपीज चल रहा था और आपने इसको बाई कर लिया यहां पर आपने इसको बाई किया है ठीक है और यह यह closing के time पर आपको position आपने hold किये अब यह closing के time पर क्या होता है 99 रुपीज पे close होता है ठीक है 99 रुपीज पे इसने यहां पर closing दी अब आपने 100 में purchase किया था और आपने कुछ 1000 का lot था यह तो 1000 quantity आपने खरीदी थी और यह 99 पे बंद हुई मतलब कि अगर हम 100 में से 99 को minus करेंगे तो किता हो जाएगा one into 1000 रुपीज तो यह जो 1000 रुपीज है इसको हम बोलते हैं mark to market और यह अगर यहां पर क्या हो रहा है माइनस में हो रहा है क्यों माइनस में हो रहा है क्योंकि buying price आपका ज्यादा का था और closing इसका lower rate पे हुआ है अगर आप इसका sum करें तो जो इसका जो formula रहता है वो रहता है closing price minus buying price और selling में different रहेगा selling में opposite रहेगा selling price minus closing price बट इससे better है कि आप ऐसे समझे कि आपने खरीदा 100 रूपे से था और आपके rate से नीचे की तरफ close वहा मतलब आपकी आपकी जो condition थी stock को buy करने के आपने किस condition पर buy किया था कि यह उपर जाना चाहिए प्लस होना चाहिए 100 से 101 102 की तरफ जाना चाहिए बट यह closing कहां दिया 99 पर close दिया मतलब आपकी condition से opposite में close दिया तो इसलिए यहां पर आपको क्या हुआ माइनस थाउजन रूपीज मतलब आपकी position 1000 माइनस पॉइंट में माइनस रूपीज में बंद हुई है तो यह जो mark to market होता है यह आपको pay कहना पड़ता है यह आपको देना पड़ता है exchange को at the closing of the day तो यह कैसे जाता है मैंने बताया था ट्रेडिंग अकाउंट ट्रेडिंग का case होगी आप for suppose यहीं पर अगर आपने 100 रूपी पर sell किया होता और 99 रूपीज पर यह close होता मतलब आपने उपर सेल किया है ओके यह भी एक हम example समझ लेते हैं ठीक एक trade कैसे setup होता है पहले इसको समझें आपने buy किया है है ना जब आप इसको sell कर देंगे तो यह आपका एक trade हो जाएगा अब यहाँ पर buy condition क्या होती है lower price पर आपको buy करना होता है राइट और higher price पर आपको sell करना होता है तब ही आपको क्या मिलता है profit होता है correct आप तो ही profit कमा पाते हैं अब आपने पहले buy किया था और फिस sell कर अगर मैं इस condition को अब पहले आप दूंकि पहले आपने sell किया है और आपने buy कर लिया lower price पर higher price पर sell किया और lower price पर आपने buy कर लिया तो भी तो आप profit में हों correct कैसे share चल रहा था 100 रूपी आपने buy किया 102 गया 104 गया 105 गया आपने sell कर दिया राइट अब अगर यह 105 पेसे अगर आपने पहले sell किया हो तो फॉस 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 शेयर प्राइस जल रहा था 105 रूपीस का और आपने इसको महां से sell कर दिया और इस stock जो है वो स्लिप होना स्टार्ट हो गया 104 102 और यहां पर जैसी 100 पर आया आपने buy कर लिया तो यह क्या हो गया 105 हाइर प्राइस पर आपने sell किया था और लोर प्राइस पर आपने buy कर लिया आपका profit का formula क्या होता है sell minus buy यह होता है profit का formula हमने I think यह 10 में पढ़ा था sp-cp cost price selling price minus cost price तो selling price था हमारा 105 रूपीस का और हमने 100 पर उसको फिर से buy किया तो यहां पर हमको plus five point मिल गए ठीक है तो यह जो होता है यह first sell then buy कंडिशन है और आप यह भी कंडिशन ले सकते हैं फर्स्ट बाइदें सेल तो यहां पर आप दो तरीके से ट्रेट सेट अप कर सकते हैं एक तो आप पहले सेल कर सकते हैं या फिर आप पहले भाई भी कर सकते हैं बट आपका जो ट्रेट कंप्लीट एक ट्रेट बनेगा आपका profit booking कब होगा अगर आपने sell किया है तो आपको फिर से buy करना पड़ेगा या आपने buy कर रखी है position तो आपको फिर से उसे sell करना पड़ेगा तो यहां पर आपका एक पूरा complete trade setup होगा तो future के case में वही होता है for suppose अगर आपने higher price पे इसको sell किया है और वह lower position पे close होता है तो तो आपका mark to market जो आपका token money आपने दिया है तो उसमें कुछ money add हो जाएगा और अगर वह upside में close देता है for suppose आपने 505 पे इसको sell किया था और यह close होता है 108 पे यहां पे यह closing देता है तो इस case में क्या हुआ आपने 105 पे इसको sell किया था यह तो आपोजिट चला गया हमको तो नीचे चाहिए था lower price चाहिए था हमको हमारे price से यह opposite चला गया तो यह आपकी जो है यह loss की condition बन गई क्योंकि अब हम profit का formula लगाएंगे तो SP माइनस CP ओके तो 105 माइनस 108 मतलब यह 3 रूपी हमारी loss की position बन गई करेक्ट यह loss हो गया हमको माइनस में आ गया तो अब क्या होगा अगर thousand quantity थी आपके पास होता है वह होता है उसको सही तरीके से यूज किया जाए प्रॉपर हेज किया जाए या आर्बिट्रेज में यूज किया जाए तो future is the good one बट आपको उसके लिए पहले complete knowledge होना ज़रूरी है देन हमारा आता है open interest and volume ट्रेड़ तो open interest का मतलब क्या होता है जैसे कोई भी contract setup हुआ है तो उस contract में कितने trade setup हुए है trade कैसे setup होता है एक buyer होता है एक seller होता है इन दोनों के बीच में इन दोनों के बीच में जो deal हुआ है यह एक open interest है ठीक है एक buyer है Mr. A buyer है Mr. B seller है इन दोनों के बीच में एक contract setup हुआ है नो तो यह open interest है तो जितने number of contract उस मंद में बनेंगे आपस में वो उस मंद का open interest होगा फिर volume traded मतलब टोटल कितनी quantity पर trade हुआ है तो वह volume traded कहलाता है देन प्राइस बैंड तो प्राइस बैंड क्या होता है प्राइस बैंड नॉर्मली यह भी predefined रहता है एक्सचेंज से एक्सचेंज क्या करता है कि कोई भी company कोई भी stock की upper limit और lower limit पहले से ही decide कर देता है यह इसलिए करता है ताकि वह ज्यादा break ना हो ठीक है upper limit और lower limit अब यह क्या हो यह किस पर depend करती है तो जो stock जितना ज्यादा volatile होता है उसके हिसाब से यह upper limit और lower limit decide होती कुछ stocks की 5% की रहती है कुछ stocks की 10% की रहती है कुछ stocks की 20% की रहती है कुछ stocks की 15% की रहती है तो यह price band हो गया upper limit और lower limit जो पहले से exchange decide कर देता है उसको हम price band बोलते है मतलब higher और lower limits को exchange set कर देता है कि जा उपर गया तो जादा से जादा इतना उपर जाएगा यह और नीचे गया तो जादा से जादा इतना नीचे जाएगा आप next cost of carry इस पर भी एक question आता है तो इसको हम separately ही इसको पढ़ेंगे cost of carry क्या होता है जो spot price और future price में जो relation होता है उसको हम cost of carry बोलते हैं चीक है और आप अगर इसको बहुत जादा नहीं समझना चाहते बस आप सिर्फ exam के इसाप से समझना चाहते हैं तो cost of carry का यह formula है आप इसको ध्यान रखे जो interest paid minus dividend receive यह cost of carry होता है net cost of carry चीक है अब cost of carry एक्चल हम इसको break even भी बोल सकते हैं बट आप इसको इतना ही ध्यान रखे exam point of view से कि cost of carry जो रहता है वो future price और spot price में relation रहता है ठीक है और यह actual हमको क्या बताता है न cost of carry का main काम क्या होता है कि यह हमको future का break even बता देता है ठीक है future का हमको break even break even मतलब क्या होता है कि हमने कोई share 100 रूपे में खरीदा ठीक है अब इस पर हमको कुछ charges लगते हैं broker brokerage लेता है ठीक है exchange tax लेता है फिर GST पर charge होता है यह सारे जो है यह charges है यह आपको कुछ न कुछ interest लग रहा है फिर अगर for suppose आपने यह 100 रूपे का share खरीदने के लिए market से कुछ amount लिया है कोई loan लिया है आपने है न तो इस loan पर आपको कित्ते percentage का interest लग रहा है तो वो भी यहाँ पर add होता है तो इसलिए उसको वो समय यहाँ पर add करने के बाद में हम future का break even निकालते हैं कि हमको किस amount के बाद में actual profit is start हो का तो cost of carry जो है वो इसलिए यूज आती है बागी और तो जादा वेसे इसमें से कोई questions आते भी नहीं है उतने चीक है then लेट आप कि अ कि अब यह पोजीशन से डेरिवेटिव में कौन कौन सी पोजीशन बन सकती है ठीक है तो डेरिवेटिव मार्केट में लॉंग पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन, ओपन पोजीशन, ओपनिंग पोजीशन, क्लोजिंग पोजीशन, नेक्स पोजीशन और कैलेंडर स्प्रेट पोजीशन, कैलेंडर स्प्रेट अच्छे से समझना यह एज इस कोशन आता है यहां से कैलेंडर स्प्रेट के ऊपर ठीक है अब ही मैं स्टार्टी कैलेंडर स्प्रेट से करती बड़ पहले आपको लॉंग और शॉर्ट पोजिशन समझ नहोंगा तो जो मैंने आपको बाइंग और सेलिंग बताई थी तो अगर फॉर्स आप बाइंग कर रहे हो तो इसको लॉंग पोजिशन बोलते हैं ठीक है ठीक है देन ओपन पोजिशन ओपन पोजिशन का मतलब क्या होता है कि आपने बाइं किया है और आपने अभी तक सेल नहीं किया आप आपने अभी तक सेल नहीं किया आपने कोई भी स्टॉक जो है एबीसी लिमिटेट का बाइं कर रखा है बट उसको सेल नहीं किया है उसको होल्ड किया हुआ है तो वह आपकी पोजिशन ओपन है जिस दिन भी आप उसको सेल कर देंगे तो पोजिशन क्या हो जाएगी क्लोज हो जाएगी तो यहां पर हम एक और चीज समझ लेते हैं हमने जैसे बाइप पोजिशन बिल्ट अप करी तो इसको बोलते हैं ओपनिंग पो ओपन पोजिशन क्लोजिशन यह हो गया अभी नेख द पोजिशन क्या होती है इसलिए इसलिए यूजिश किया जाता है कि अगर आपके पास कैश में कोई पोजिशन नहीं कीुए यह लेकिन तो भी आपने फ्यूचर में उस स्टाप पे पोजिशन बना रखिए तो इसको प्रोजिशन बोलते हैं दन लास्ट वान इस कालेंडर स्प्रेट का मतलब क्या होता है यह अच्छे से समझ रहें यह नहीं कौशन आता ही आता है एक साम में के लैंडर इसप्रेट में क्या करते हैं इस्प्रेट से आपको समझ में आ रहा है छिड़काओ या दूर दूर तक फैला हुआ है ना ऐसे ही कुछ तो सेम उसी तरीके से future में भी इसको use किया जाता है calendar spread को calendar spread क्या होता है जैसे कि तीन contract open है और October तो आप क्या करते हो calendar spread में August contract में आपने buy position बनाई है same time में आप September contract में sell तो यह जो अलग अलग कॉंट्रैक्ट में आपने दो अलग अलग कोजिशन बिल्टप की है एक में बाइप पोजिशन बिल्टप की है इसको कैलेंडर इस्प्रेड बोलता है जिसे कि पॉस अगर मार्केट ज्यादा फ्लक्ट्टूइट हो रहा है तो यह कभी यूजाता है जैसे मार्केट फ्लक्टूइट हो रहा है दोनों तरफ घुम रहा है बाइंग में भी घुम रहा है और आपने बाइक कर रहा है है और कंटिनियस अपसाइड मुमेंट कर रहा है मार्केट ठीक है तो आपकी यह जो सेल पोजिशन है इसके तो फैवर ले रहे हों तो यह क्या करता है कि आपका जो प्रॉफिट और लौस है उसको इक्विवेलेंट कर देता है no loss no profit ज। विशी क्या करते हो इन रिस्क कोर्य करते हो अपने साथ में आपको कोई रिस्क नहीं होती और रिस्क ना होने के खारण ये lower margin को attract करता है तो यहाँ पर ये lower margin के उपर एक question बनता ही कि calendar spread carry no market risk hence lower margins are adequate इसमें क्या लगती है lower margins लगती lower margins को attract करता है calendar spread आप चाहो तो इसको rot लो या कहीं पर लिख लो ये question 101% आता ही है ठीक है तो इसमें कैसा रहता अगर calendar spread किसी ने बनाया है तो उसको no loss no profit की condition बनती है इसलिए वो lower margins को attract करता है risk कम होती है second ये भी question आसकता है कि calendar spread आप कैसे बना सकते हो तो calendar spread आप कैसे बना सकते हो या तो आप August September contract में बना सकते हो या September October contract में बना सकते हो अब इसकी हम टेकनीकल डेफिनेशन पर लेते है calendar spread position is the combination of two position in future on the underline मतलब underline एक ही होगी अगर SBI पर कर रहे हो आप तो SBI आप रिलाइंस पर कर रहे हो कि अगर निफ्टी बैंक निफ्टी पर कर रहे हो तो निफ्टी ही होगी या मैंक निफ्टी ही होगी ठीक है तो सेम अंडरलाइन पर आप position set up करते हो एक contract में आप long position बनाते हो और simultaneously other contract में आप short position बनाते हो तो इसको हम calendar spread बोलते हैं यह lower margins को attract करते हैं ओके दन मैंने आपको promise करा था कि मैं आपको बताऊंगी कि किस topic से कितने question आते हैं अभी जो हमने यह part first पढ़ा है तो 25 marks में से almost 15 marks के आपको almost 15 marks के आपको यहीं से questions आ जाएंगे इसी particular उससे ठीके एक तो आपको initial margin पे question बन सकता है है ना हमने initial margin का देखा था कि 99% यह किस पर collect की जाती है वार पर collect की जाती है value at risk मार पर collect की जाती है ठीके देन calendar spread यह भी आप पढ़न लेना calendar spread का क्या था कि यह lower margins को attract करते हैं ठीक है तो यहां पर लोर मार्जिन प्लस आप प्लस आप इसका definition भी पूछ सकते हैं कि हम क्या कर सकते हैं simultaneously दो contract में position build कर पाते हैं एक contract में buy होता है और other contract में sell position होती इस buy को long position बोला जाता है normally exam में कहीं पे भी आपको buy word नहीं मिलेगा सब जगा आपको long word ही मिलेगा और कहीं पे भी आपको sell word नहीं मिलेगा short ही मिलेगा ठीक है और हमने एक और चीज पड़ी की margin जो रहेगा तो margin amount कैसा रहेगा 10% margin रहता है to 30% vary करता है यह calculate कैसे होगा for suppose कोई stock है उसका जो lot size है वो thousand quantity का है और share का जो price है वो 100 रूपीज पर चल रहा है तो total amount किता होगा 1 lakh तो 1 lakh का आपको हम मान लेते हैं 15% आपको margin पे करना पड़ेगा यह हो सकता है questions आपको आजाए कि किता margin आपको पे करना पड़ेगा तो यह आप note कर सकते हैं प्लस मैंने एक bid और ask आपको बताया था तो bid and ask वाला भी आप अच्छे से revise करें इसमें से भी एक question आता है then direct forward contract की definition यहां से पूछ ली जाती है ओके और future की भी direct sometimes definition पूछ लेते हैं बट यह बहुत रहर होता है indirect way में ही वह questions पूछते हैं तो almost I think six to seven questions तो मैंने ही आपको बता दें तो 15 marks की questions यहां से इस introduction of forward and future contract से ही cover हो जाते हैं अब next part में हम pay off chart okay then uses of future future pricing और commodity equity and currency future हम discuss करेंगे so thank you for today आज का session हम यहीप खतम करते हैं इमीद करती हूं कि यह session आप लोगों को पसंद आया होगा अगर हां तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe करें and bell icon को hit करें and video आपको अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक को भी hit करें and अपने friends की भी help करें उन्हें भी यह video ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें उन्हें भी free of cost में एक अच्छा certification course करने को मिल जाएं